हेलो, नमस्कार सभी को। साथियों, आज की वीडियो में हम Haryana में पंचायत चुनाव को लेकर चर्चा करेंगे। इसके साथ में हम सीईटी के एग्ज़ाम को लेकर चर्चा करेंगे, क्योंकि आपके पंचायत के चुनाव और सीईटी का एग्ज़ाम दोनों सितंबर के अंदर होने वाले हैं भाई। ठीक है भाई, तो आइए देख लेते हैं भाई, पंचायत के चुनाव का Official notice जारी हो चुका है भाई। क्या नोटिस के अंदर क्या आया है? Haryana सरकार की तरफ से नोटिस आया है, विकास तथा पंचायत विभाग अधिसूचना दिनांक 20 जुलाई 2022। इसके अंदर लिखा गया है कि आपके पंचायतों के जो चुनाव हैं वो भाई 30 सितंबर से पहले हो जाने चाहिए भाई। आपका पेपर चाहे सितंबर के अंदर हो या ना हो, लेकिन आपके पंचायत के चुनाव भाई सितंबर के अंदर हो जाने चाहिए। ये भाई Official notice आ चुका है। तो भाई जिसको भी अब सीईटी से दिक्कत है, क्योंकि सीईटी के एग्जाम की डेट तो आ नहीं रही भाई, इसलिए भाई जो भी कैंडिडेट सीईटी से परेशान है भाई, सीईटी की डेट नहीं आ रही, अब वो क्या है भाई पंचायत के अंदर भाई अपना लक भाई आजमा सकता है, सरपंच बन सकता है, पंच बन सकता है, इसके साथ में भाई जिला परिषद का भी चुनाव लड़ सकता है भाई। ठीक है भाई, तो पंचायत के चुनाव आ गए हैं जिनकी तारीख बिल्कुल तय हो गई है, 30 सितंबर से पहले हो जाएंगे। सीईटी की जो एग्ज़ाम डेट है जिसका इंतज़ार लाखों युवाओं को है, लेकिन उसकी डेट नहीं आ रही भाई। इस देश के अंदर इलेक्शन पहले होते हैं, एग्ज़ाम बाद में होते हैं, एग्ज़ाम हो या ना हो इलेक्शन ज़रूर होते हैं भाई। ठीक है भाई, ये तो थोड़े सरपंच के इलेक्शन हैं जो अब की बार डिले हो गए, वरना इलेक्शन इस देश में बिल्कुल टाइम टू टाइम होते हैं भाई। ठीक है भाई, चाहे आपका वो राष्ट्रपति का हो, चाहे वो उपराष्ट्रपति का हो, चाहे वो आपके विधानसभा के इलेक्शन हो, चाहे वो लोकसभा के इलेक्शन हो, पेपर को इस तरीके से भाई आपका पोस्टपोन कर दिया जाता है। एक साल नहीं हो रहा, दो साल नहीं हो रहा, लेकिन इलेक्शन को इस तरीके से नहीं किया जाता भाई। ठीक है भाई, तो भाई ये थी भाई आपके सरपंच के चुनाव को लेकर भाई आपकी चर्चा थी भाई कि ग्राम पंचायत, और इसके साथ में कुछ लिखा गया है भाई इसके अंदर भाई आपकी, जैसे कि भाई कुरुक्षेत्रा के अंदर भाई कुरुक्षेत्रा के अंदर जिला कुरुक्षेत्र के खंड लाडवा की ग्राम पंचायत समालखा को छोड़कर एक ग्राम पंचायत को छोड़ दिया गया है, उसके अलावा सभी के ऊपर भाई इलेक्शन होगा। आइए अब सीईटी के एग्जाम को लेकर चर्चा कर लेते हैं भाई। देखिए मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि भाई पेपर क्या है, पेपर तो हो ही जाएगा, पेपर में तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई। ठीक है, लेकिन जुलाई में कहा था उन्होंने, जुलाई जा चुका है भाई, अगस्त के अंदर भी कोई संभावना ही नहीं है, अब सितंबर के अंदर संभावना हुई है। तो भाई ये एनटीए और सरकार आपस में लड़ने लगे, नहीं हम एक शिफ्ट में कराएंगे, नहीं हम मल्टीपल शिफ्ट में कराएंगे, ये सब बहानेबाजी है। इस तरीके से भाई ये अक्टूबर में इसको लेके जाएंगे भाई। बिल्कुल इस तरीके से, इस तरीके से चलता रहा तो ये आचार संहिता लग जाएगी, एग्जाम डेट पहले घोषित होगी नहीं भाई, तो फिर ये फिर आचार संहिता का बहाना लग जाएगा और फिर आपका पेपर भाई कहीं ना कहीं अक्टूबर के अंदर चला जाएगा। ठीक है भाई। तो भाई सीईटी को लेकर सरकार जो है वो चिंतित नहीं है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, कोई गलत बात भी नहीं है जिस हिसाब से हमें लग रहा है भाई। ठीक है भाई, उम्मीद है कि सरकार बहुत जल्द भाई सीईटी के एग्जाम डेट को घोषित करेगी और पंचायत के चुनाव का सीईटी के पेपर के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा भाई। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। सीईटी की तैयारी के लिए हमारे चैनल से जुड़ें भाई। धन्यवाद।